हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के सेशन में बच्चों हम जानेंगे मेथड ऑफ Lubrication, Lubrication कितने प्रकार से किया जाए किया जाता है। तो आइए बच्चों जानते हैं मेथड ऑफ Lubrication. बच्चों Lubrication का सबसे पहला जो मेथड है वो है बच्चों ग्रेविटी फीड मेथड, और बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है। ग्रेविटी फीड मेथड में बच्चों अलग अलग आपके मेथड्स आपने सुने होंगे, और सबसे जो ज़्यादा फेमस और सबसे ज़्यादा जो आपने देखे होंगे वो सबसे पहला है बच्चों wick feed method. Wick feed method जो सबसे पहला आप अगर स्क्रीन में बच्चों आप देख रहे होंगे, सबसे पहला जो मेथड है वो वीक फीड मेथड है। वीक फीड मेथड को बच्चों आप साइफन वीक लुब्रिकेटर भी कहते हैं, इसको सीफन वीक लुब्रिकेटर भी कहते हैं। मैं यहाँ पर बता देता हूँ बच्चों इसको, इसको सीफन, इसको अगर मैं कहूँ तो इसको सीफन वीक लुब्रिकेटर भी कहते हैं, लुब्रिकेटर लुब्रिकेटर भी कहते हैं। तो इसको एक दूसरे नाम से भी जानते हैं, सीफन वीक लुब्रिकेटर। वीक होता बच्चों आपका, वीक होता है यहाँ पर बत्ती, इसके बत्ती यूज की जाती है। और जैसे आपने घरों में दिए लैंप अगर पहले जलाए होंगे बच्चों, तो जैसे आपका तेल जो है कैसे चढ़ता है, कैसे वहां पर आ, आ, आपकी जो ज्वाला बनती है, तो उस दौरान आपने देखा होगा बत्ती यूज होती है। सेम उसी तरीके से बच्चों एक समझ लीजिए, सेम उसी तरीके से जो है यहाँ पर भी चीज आपकी हो रही है, लेकिन यहाँ पर जो आपका Lubrication का जो प्रिंसिपल है, इसमें सीफन वीक लुब्रिकेटर या फिर मैं बोलूं कि वीक फीड मेथड में यहां पर जो प्रिंसिपल है, किस प्रिंसिपल पे आपका काम कर रहा है Lubrication, वो कर रहा है आपका कैपिलरी एक्शंस पे यहां पर Lubrication आपका हो रहा है। दूसरे मेथड में आ जाते हैं बच्चों। दूसरा मेथड जो है ये है आपका विंकले ऑयलर। दूसरा मेथड जो है आपका वो है आपका विंकले ऑयलर। और विंकले की अगर मैं बात करूं तो विंकले होती है बच्चों एक रोटेटिंग स्लीव, रोटेटिंग स्लीव होती है। तो कैसे काम करता है बच्चों, और सबसे पहली बात है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो ये आपकी आ, जो आपका विंकले ऑयलर में जो आपका यूज होता है, एक कप यूज होता है बच्चों ऑयल का, ये हॉरिजॉन्टल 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 में फिट होता है। आप देख रहे होंगे यहाँ पर ये छेद, ये छेद ऊपर के साइड रहता है बच्चों, ये छेद आपके ऊपर के साइड रहता है, इसमें ऑयल भर दिया जाता है। ऑयल भरने के बाद ये जो स्लीव जो है, रोटेटिंग स्लीव जो है, इसको बंद कर दिया जाता है। यहाँ से जो है आपका ऑयल जो है अंदर होता रहता है। तो विंकले होती है आपको रोटेटिंग स्लीव, रोटेटिंग स्लीव। तो इस टाइप के जो आपके ऑयलर होते हैं, सामान्यतः आप देखेंगे बच्चों मशीनों में आप आसानी से देख सकते हैं। तो विंकले ऑयलर जो है ये भी आपका ग्रेविटी फीड मेथड है। तीसरा आप देख रहे हो, देख रहे होंगे बच्चों आपका स्क्रीन पे, यह एक है side feed lubrication. Side feed lubrication. अगर मैं बात करूं बच्चों इसकी साइड फीड Lubrication को, तो इसको ड्रिप फीड मेथड भी कहते हैं, इसको ड्रिप फीड मेथड भी कहते हैं। इसका जो दूसरा नाम है बच्चों, ये आप नाम है ड्रिप फीड मेथड। तो ये भी आपका क्या है, ग्रेविटी फीड मेथड है, ड्रिप फीड मेथड भी इसे कहते हैं।
और इसमें जो है इसमें जो है बच्चों आप ऊपर देख रहे होंगे यहाँ पर, इसमें ऊपर यहाँ पर देख रहे होंगे, यहाँ पर निडल वाल्व जो है यूज यूज किया जाता है। साइड फीड Lubrication बच्चों इसमें आप देख रहे होंगे, बीच में अगर देख रहे होंगे आपकी, तो बच्चों आप क्या है यहाँ पर ग्लास की साइड्स हैं, ग्लास की साइड्स हैं, जिसमें आसानी से आप जो है इसमें जो लेवल चेक कर सकते हैं कि कितना जो है लेवल जो है इसमें अभी बचा है। नेक्स्ट बच्चों आते हैं आप, और ये तो आपने बहुत ज़्यादा देखा होगा बच्चों, मशीनों में सामान्यतः ऑयल केन यूज किया जाता है। ये ऑयल का केन है बच्चों, इसमें ऑयल भर के रखा जाता है और यहाँ पर ग्रेविटी के माध्यम से, ग्रेविटी फीड मेथड से आपका Lubrication होता है, जितना आपका यूज होता रहता है। आ, कोई भी दो रोटेटिंग पार्ट है उनके बीच अगर आपका Lubrication होना है तो यहाँ से आसानी से जो है आपका ग्रेविटी फीड माध्यम से आपका Lubrication होता है। तो सामान्यतः ग्रेविटी फीड मेथड में जो मेथड यूज किए जाते हैं बच्चों, wick feed method, Winkle oiler, side feed lubrication, oil can सामान्यतः ग्रेविटी फीड मेथड के हैं। आगे बढ़ते हैं बच्चों, एक दूसरा मेथड होता है आपका, ये है आपका फोर्स फीड मेथड। सामान्यतः आपने मशीनों में, सामने आपने ऑटोमोबाइल व्हीकल्स में ये मेथड आपने Lubrication का देखा होगा। तो फोर्स फीड मेथड में आपका सबसे आसान जो सबसे सामान्य जो एग्जांपल अगर मैं कहूं वो ऑयल कैन है बच्चों। ऑयल कैन आपने सबने देखा होगा वर्कशॉप में, कि कोई भी अभी इंजीनियरिंग वर्कशॉप हो यहाँ पर ऑयल कैन रखा होता है बच्चों, ऑयल कैन आपने सबने देखा होगा। तो ये फोर्स फीड है, मतलब Lubrication आपका हो रहा फोर्स के माध्यम से, फोर्स से आप Lubrication दे रहे हैं। जहां पर आपको Lubrication पहुंचाना है, Lubrication करना है, वहां पर फोर्स के माध्यम से आप Lubrication को, लुब्रिकेशन ऑयल को जो है पहुंचा रहे हैं या फिर ग्रीस को पहुंचा रहे हैं, इसको कहते हैं फोर्स फीड मेथड। तो ऑयल कैन हो गया बच्चों, प्रेशर ग्रीस गन होगा, आपने देखा होगा बहुत ज्यादा ऑटोमोबाइल में भी यूज किया जाता है प्रेशर ग्रीस गन। गन के माध्यम से एक लीवर आप देख रहे होंगे, इसको लीवर को प्रेस करते हैं तो आपका जो ग्रीस है वो गन के माध्यम से जहां पर आपको आ, आ, क्या कहते हैं, जहां पर आ, आपको ग्रीस जो है पहुंचानी होती है, जहां पर Lubrication करना होता है, उसके दौरान आप उसमें क्या कर देते हैं, आप प्रेशर से ग्रीस जो है वहां पर आ, डाल देते हैं या फिर प्रेशर से वहां पर आ, भर देते हैं ग्रीस। इसके अलावा बच्चों और भी आपके मेथड है फोर्स फीड मेथड में कहूँ, हैंड पंप प्रेशर फीड जो होता है, अगर आपने देखा होगा कहीं हैंड पंप प्रेशर फीड है तो ये भी फोर्स फीड का एग्जांपल है। इसके अलावा एक आपने सुना होगा बच्चों spring compression type grease cup जो होता है, ये भी फोर्स फीड का मेथड है। इसके अलावा स्टफर्स स्क्रू डाउन ग्रीसर जो होता है, ये सब जो है आपके फोर्स फीड मेथड है। लेकिन सामान्यतः जहां पर भी आप ग्रीस हो या ऑयल को फोर्स के माध्यम से, फोर्स से आप जो है जहां पर मुझे जरूरत है वहां अगर Lubrication कर रहे हैं तो इसको मैं फोर्स फीड मेथड बोलूंगा। एक तीसरा आता है बच्चों, और सामान्यतः ऑटोमोबाइल या फिर मशीन्स या फिर शाफ्ट, रोटेटिंग शाफ्ट, इन जगह आपने देखा होगा चेन, वहां पर आपने देखा होगा कि कैसे आप ऑयलिंग करते हैं। तो एक होता है स्प्लैश मेथड। स्प्लैश मतलब आ, कोई चीज डूबी हुई छींटों से, या फिर कोई चीज उधर उधर उसके किसी सिंक है उसमें डूबी हुई है आधा पार्ट, और उससे जो है छींटे पड़ रहे हैं और पूरा प्रॉपर Lubrication हो रहा है, स्प्लैश हो रहा है आपका लुब्रिकेटिंग ऑयल, तो इसको मैं स्प्लैश मेथड कहूंगा। तो सबसे पहला एग्जांपल आप देख रहे होंगे बच्चों, चेन ऑयलिंग है। चेन ऑयलिंग, थोड़ी सी चेन जो है वो ऑयल बाथ में डूबी हुई है और चेन आपकी घूमेगी तो पूरा का पूरा जो सिस्टम है आपका वो आ, वो ऑयल हो ऑयलिंग हो जाएगी, या फिर मैं कहूँ Lubrication हो जाएगा। एक होता है बच्चों आपका रिंग ऑयलिंग, रोटेटिंग शाफ्ट है, बीच में आप देख रहे होंगे एक फ्रीली फ्री जो है एक आ, रिंग रखी गई है बच्चों, जो रिंग जो है डूबी गई है, थोड़ा सा डूबी गई है किसमें आपका एक बाथ ऑयल के बाथ में। जब आपका शाफ्ट घूमेगा तो स्प्रिंग जब ही स्प्रिंग सब इधर उधर होगी बच्चों, तो इसके होने से जब स्प्लैश होगी, इसके स्प्लैशिंग से जो बच्चों ऑयल जो है वो आपका शाफ्ट पे आएगा और अच्छा खासा आपका Lubrication होगा। एक है बच्चों आपका गियर बाथ ऑयलर। सामान्यतः अगर मैं बोलूं तो ऑटोमोबाइल व्हीकल जो आपके होते हैं वहां पर ये होता है गियर बाथ ऑयलर, उसमें आपके जो गियर होते हैं वो नीचे जो है गियर का नीचे वाला जो पार्ट है वो ऑयल में डूबा रहता है, गियर घूमते हैं और आपकी अच्छी खासी जो गियर बॉक्स के अंदर जो है आपका Lubrication होता है। तो ये है बच्चों आपका गियर बाथ ऑयलर। तो सामान्यतः हमने तीन टाइप के मेथड्स हमने पढ़े जो सामान्यतः लुब्रिकेशन मेथड यूज किए जाते हैं, एक ग्रेविटी फीड मेथड, एक फोर्स फीड मेथड और एक splash feed method.